नमस्कार। कार्यक्रम मिशन हेल्थ के सजीव फोन इन प्रसारण में आप सभी का स्वागत है। विज्ञान की तरक्की ने हमें विकास के कई नए आयामों से जोड़ा है। ऐसा ही एक क्षेत्र है चिकित्सा क्षेत्र। जी हाँ, आज ग्रामीण क्षेत्रों में भी ऐसी मेडिकल सेवाएं उपलब्ध कराई जा रही हैं जिनसे ग्रामीण जनजीवन भी निरोगी रहकर, स्वस्थ रहकर विकास की मुख्य धारा से जुड़ सके। और हमारे कार्यक्रम मिशन हेल्थ का उद्देश्य भी यही है। जी हाँ, हमारा आज का कार्यक्रम ऐसे ही एक विषय पर आधारित है। हमारे आज के कार्यक्रम का विषय है मेडिकल मोबाइल यूनिट और एडवांस लाइफ सपोर्ट सिस्टम सेवाएं और लाभ। इस विषय पर जानकारी देने के लिए आज हमारे साथ स्टूडियो में आए हुए हैं उप महाप्रबंधक इमरजेंसी मेडिकल ट्रांसपोर्ट सिस्टम राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन उत्तर प्रदेश doctor P K Srivastava. Sir, बहुत बहुत स्वागत है कार्यक्रम में आपका। और दर्शकों, जैसा कि आप जानते हैं, हमारा programme live phone in programme है। इसमें विषय से संबंधित यदि आप भी किसी तरह की जानकारी चाहते हैं, कोई भी जिज्ञासा आपके मन में है, तो आप डॉक्टर साहब को फ़ोन करके अपने प्रश्न का उत्तर पा सकते हैं। प्रश्न पूछने के लिए नोट करिए हमारे फ़ोन नंबर्स। हमारे फ़ोन नंबर्स हैं zero five two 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 zero five seven five six, zero five two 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 eight eight six nine eight, zero five two two four zero one five nine eight eight. जब आप हमें फ़ोन करें, टीवी की आवाज़ को कम करना बिल्कुल ना भूलें और अपने प्रश्न को संक्षिप्त रखें। और डॉक्टर साहब, जब तक दर्शकों के फ़ोन आते हैं, हम अपने एमएमयू यानी मेडिकल मोबाइल यूनिट और एडवांस लाइफ सपोर्ट सिस्टम क्या है, क्यों ना आप हमारे दर्शकों को बताएं।
देखिए, आपने दो सर्विसेज की बात की, एक एमएमयू और दूसरी एएलएस की।
जी।
तो एमएमयू के बारे में पहले थोड़ा बता देते हैं कि एमएमयू का फुल फॉर्म है मोबाइल मेडिकल यूनिट।
जी। जी।
और जैसा कि नाम से ही क्लियर होता है कि एक मोबाइल यूनिट है, मोबाइल हेल्थ यूनिट है, और जो कि पेशेंट्स के पास जाके उनके घर, उनके गांव, उनके मोहल्ले में जाकर इलाज करेगी।
जी। जी।
और मरीज को हॉस्पिटल नहीं आना है, बल्कि एक तरह से हॉस्पिटल चल के मरीज तक पहुंच जा रहा है।
जी बिल्कुल।
तो ये है एमएमयू की बेसिक थीम।
जी।
और दूसरी जो सर्विस है एएलएस एम्बुलेंस सर्विस है, इसका फुल फॉर्म है एडवांस लाइफ सपोर्ट एम्बुलेंस।
जी।
तो हमारे बहुत से पेशेंट्स ऐसे होते हैं डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल्स में या सीएचसीज पे जो कि काफ़ी क्रिटिकल कंडीशन में होते हैं, हार्ट के पेशेंट, रिस्पिरेटरी फेलियर के पेशेंट और क्रिटिकल ट्रॉमा के पेशेंट, तो ऐसे बहुत सारे पेशेंट होते हैं जिनको हायर सेंटर्स पे सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल्स या मेडिकल कॉलेजेस जिला अस्पतालों से रेफ़र किया जाना है, तो उनको ट्रांसपोर्ट के समय भी जो है वो कॉन्टिन्यूअस हेल्थ केयर की ज़रूरत रहती है।
हम्म हम्म। जी। जी। जी।
बीच में कहीं भी आप उनको सर्विस रोक नहीं सकते उनकी, क्योंकि उनकी कंडीशन इतनी क्रिटिकल होती है।
बिल्कुल।
तो उस तरह के पेशेंट्स को ट्रांसपोर्ट करने के लिए हायर सेंटर्स पे ये एडवांस लाइफ सपोर्ट एंबुलेंस है, जिसमें कि आपके जो स्टाफ है वो ट्रेंड होता है और चीज़ें होती हैं जिससे कि क्रिटिकल पेशेंट्स को जब तक वो हायर हेल्थ फैसिलिटी पर ना पहुंच जाए उसको मैनेज किया जा सके।
जी। जी। जी, यानी कह सकते हैं एक चलता फिरता हॉस्पिटल डॉक्टर साहब।
हाँ, मोबाइल मेडिकल यूनिट एक चलता फिरता हॉस्पिटल है और एएलएस जो है एक तरह से कहिए वो तो एम्बुलेंस ही है एएलएस, जिसमें आपको एक साथ साथ ट्रांसपोर्टेशन के साथ साथ आपको मेडिकल केयर और सपोर्ट भी दिया जाता है, जिससे पेशेंट्स हायर फैसिलिटी तक पहुंच सके टाइम।
जी। जी, जी। जी, जी। डॉक्टर साहब, ये सेवाएं कब और क्यों शुरू की गई, ये भी ज़रूर हम जानना चाहेंगे आपसे।
देखिए, एमएमयू की जहाँ तक बात करें तो डिफरेंट स्टडीज़ में और सर्वेज़ में आता था कि हमारे स्टेट डिपार्टमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट ने बहुत सारे हॉस्पिटल्स खोले, यूनिट्स खोली, सब सेंटर लेवल तक गए वो, लेकिन उसके बावजूद भी बहुत बड़ा एक या एक वर्ग था, लोग थे जो कि हमारी हॉस्पिटल्स तक नहीं आ पा रहे थे, हमारी सर्विसेज को अवेल नहीं कर पा रहे थे।
जी। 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 हम्म, हम्म। जी।
तो उनकी हेल्थ नीड्स को, उनके वैक्सीनेशन भी नहीं हो पा रहे थे, उनके डिफरेंट कंडीशंस में वो मतलब वहीं पे रह जाते थे, आपके क्वैक्स और इनके बीच में उलझे रह जाते थे।
जी। जी।
तो इस गैप को पूरा करने के लिए कि हमारी, क्योंकि अब वो हॉस्पिटल नहीं आ पा रहे हैं, तो कुछ ऐसा किया जाए कि हम अपनी सर्विस को ही उनके घर तक या गांव तक पहुंचा सकें।
जी।
तो ये एमएमयू कॉन्सेप्ट जो है वो इनिशिएट किया गया और बेसिक थीम यही था, अदरवाइज हॉस्पिटल्स वगैरह तो रन ही कर रहे हैं कि हम लोगों की डोर स्टेप्स तक सर्विसेज दे सकें।
जी। जी, बहुत अच्छा।
और एएलएस जैसा कि है कॉन्सेप्ट, क्रिटिकल पेशेंट को भी आपको ट्रांसपोर्ट करना था, बहुत से पेशेंट ट्रांसपोर्टेशन के दौरान ही जो है रास्ते में उनको प्रॉब्लम हो जाती थी, कैजुअलिटीज़ हो जाती थी, तो उन पेशेंट्स को हायर फैसिलिटी पहुंचा सकें जिससे वो फर्दर ट्रीटमेंट उनका हो सके वहाँ पे।
जी। जी, जी। जी।
तो ये रिक्वायरमेंट एएलएस की थी।
बहुत ही महत्वपूर्ण, एक तरह से कहना चाहिए सराहनीय प्रयास है डॉक्टर साहब। अच्छा डॉक्टर साहब, ये जो मेडिकल मोबाइल यूनिट्स हैं और एडवांस लाइफ सपोर्ट सिस्टम ambulance सेवाओं की आपने बात की, इनमें किस तरह के उपकरण, स्टाफ और दवाइयाँ उपलब्ध रहते हैं?
देखिए, एमएमयू में एक तरह से आप ये मान लीजिए बेसिकली कि जो आपकी पीएचसी लेवल के हॉस्पिटल्स होते हैं, प्राइमरी हेल्थ सेंटर के, उस टाइप की या उस लेवल की आपके केयर पॉसिबल है।
हम्म, जी। जी।
इसमें एक डॉक्टर होता है, एमबीबीएस डॉक्टर होता है, एक फार्मासिस्ट होता है, एक लैब टेक्नीशियन होता है, एक स्टाफ नर्स होती है।
हम्म, हम्म। जी। जी।
तो ये स्टाफ हो गया। और इसमें आपका इसके अलावा जो आपके इक्विपमेंट्स हैं, तो बेसिक जो पैथोलॉजी के इक्विपमेंट्स हैं, जैसे आपका ईसीजी हो गया और आपका बेसिक ब्लड के टेस्ट हो गए, शुगर वगैरह की जांच हो गई, ट्यूबरकुलोसिस की जांच हो गई, और इस तरह की स्क्रीनिंग जो हमारे डिफरेंट नेशनल प्रोग्राम्स हैं, प्लस आपके जो क्रॉनिक नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ हैं इनकी स्क्रीनिंग, तो ये चीज़ों के इक्विपमेंट्स हैं।
हम्म, हम्म। जी। जी। हम्म, हम्म।
और साथ साथ जो मेडिसिन्स हैं, लगभग हमारे एमएमयू में
जी।
120 के लगभग मेडिसिन्स का प्रोविजन है।
जी।
तो एरिया स्पेसिफिक कुछ डिस्ट्रिक्ट्स में किसी अलग अलग तरह की बीमारियां हैं, कहीं पे अलग तरह की हैं, तो हिसाब से मेडिसिन का डिस्ट्रीब्यूशन उसमें चेंज होता रहता है।
जी। जी।
तो मेडिसिन बेसिक केयर की सारी हैं, इक्विपमेंट्स बेसिक टेस्ट लेवल के हैं, और स्टाफ आपका क्वालिफाइड स्टाफ होता है एमबीबीएस।
जी। जी। और डॉक्टर साहब एक कॉलर जुड़ चुके हैं हमारे साथ, पूजा जी हैं लखनऊ से, उनसे बात कर लेते हैं। हेलो।
हेलो।
जी पूजा जी, बहुत बहुत स्वागत है कार्यक्रम में। क्या प्रश्न है आपका?
मैम, डॉक्टर साहब से हमारा ये प्रश्न है कि मेडिकल मोबाइल यूनिट और एडवांस लाइफ सपोर्ट सिस्टम एम्बुलेंसों का हमें लाभ लेने के लिए क्या करना होगा?
बताइए डॉक्टर साहब।
देखिए, ये दोनों ही ऐसी सर्विसेज हैं, चाहे एमएमयू हो चाहे एएलएस हो, ये आपके एरिया में जाए। जब आपको एएलएस की अगर हम बात करें तो ये वो पेशेंट्स जो क्रिटिकल हैं, जब वो कॉल करते हैं 108 पे या वो हॉस्पिटल में भर्ती हैं ऑलरेडी, तो जब कॉल करके बताते हैं तो कॉल सेंटर वाला ऑलरेडी उनको गाइड कर देता है, ऑलरेडी उनको असाइन कर देता है।
जी।
तो उनको अपनी तरफ से कोई विशेष प्रयास नहीं करना है सर्विस को लेने के लिए एएलएस की। वो कॉल करेंगे, अपने आप उनको वो गाइड कर देगा कॉल सेंटर का।
जी।
जहाँ तक एमएमयू की बात हुई तो एमएमयू जो है वो भाई जब आपके गांव में आएगा, आपके एरिया में आएगा, तो आपको पता ही चल जाएगा आज यूनिट आई हुई है। तो नॉर्मल जैसे हॉस्पिटल में ओपीडी होती है वैसे आप जाके एमएमयू में अपना ओपीडी करके जो भी डॉक्टर को दिखा सकते हैं।
जी। पूजा जी, कार्यक्रम में फ़ोन करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। डॉक्टर साहब, मेडिकल मोबाइल यूनिट और एडवांस लाइफ सपोर्ट सिस्टम की सेवाओं के बारे में हमने एक डॉक्यू ड्रामा तैयार किया है, अगर आप इजाज़त दें तो उसे अपने दर्शकों के साथ देखें।
बिल्कुल बिल्कुल, श्योर।
जी, तो आइए देखते हैं ये डॉक्यू ड्रामा।
जग में है एक रैन बसेरा, जग में है एक रैन बसेरा, जग में है एक रैन बसेरा।
नमस्ते। नमस्ते।
हाँ
पाए लगी काका।
हाँ, कौन राधे?
हाँ।
बिटिया भी आई है कहाँ?
हाँ, आज ही आए हैं, इसको लक्ष्मी बिटिया को लिवाने गए थे।
अच्छा अच्छा, खुश रहो बेटा।
पापा, लगता है काका ने डॉक्टर को नहीं दिखाया। देखो ना क्या हालत हो रखी है।
काका, डॉक्टर को नहीं दिखाया हो का?
अरे कहूँ ले जाए हमका डॉक्टर के पास।
कैलाश,
कैसे ले जाएँ शहर? शहर जाओ तो मजदूरी मारी जात है। अब तुम्हारी भाभी की तबीयत भी बहुत खराब है। अब इन्हें ले जाएँ कि उन्हें ले जाएँ, कुछ समझ नहीं आवत है।
अरे भैया, शहर ले जाने की ज़रूरत है कहाँ?
मतलब?
अरे मतलब अब सरकार हम लोगन की खातिर बिटिया का कहते वो बस का?
मोबाइल मेडिकल यूनिट,
हाँ, मोबाइल मेडिकल यूनिट चलाई से।
मोबाइल में का?
यानी कि चलता फिरता अस्पताल। सरकार ने हमारे जैसे गाँव के लिए जहाँ पर साधनों की कमी है या फिर जहाँ के लोग इलाज के लिए शहर नहीं जा सकते हैं, उनके लिए एमएमयू की सुविधाओं को शुरू किया है।
हाँ।
मतलब मैं बाबा को चलते फिरते अस्पताल में दिखा सकता हूँ?
हाँ, और नहीं तो का।
मोबाइल मेडिकल यूनिट यानी एमएमयू के माध्यम से अब उत्तर प्रदेश के घर घर या यूँ कहें कि दूर दराज के इलाकों तक स्वास्थ्य की सेवाओं को पहुँचाने का काम किया जा रहा है।
हमका भी कोई बताएगा का शुरू हो रहा है?
काका, अब आपका इलाज यहीं होगा, जल्दी ठीक हो जाएँगे आप।
कहो, डॉक्टर यहीं आ रहे हैं का?
हाँ काका, यहीं आ रहे हैं डॉक्टर।
अच्छा, तो इसमें इलाज कराने की सारी सुविधा भी होती होगी?
हाँ बिल्कुल, हर मोबाइल मेडिकल यूनिट में driver, doctor, pharmacist, nurse, lab technician रहते हैं। ये यूनिट प्रत्येक गाँव में छः घंटे के लिए रुकती है। इसके अलावा अगर किसी मरीज को इलाज के लिए शहर भेजने की ज़रूरत लगती है तो यूनिट का डॉक्टर उसे रेफर भी करता है। प्रत्येक पंद्रह दिन पर मोबाइल मेडिकल यूनिट गाँव में दोबारा आएगी और मरीज का उपचार करके उसे ज़रूरी दवाएँ भी देगी।
ये बात।
एमएमयू की सेवाओं से लोग हुए खुशहाल।
चिंता सारी खत्म हो रही, अब ना होंगे बदहाल।
डॉक्टर साहब, कैसा लगा हमारा लघु नाटिका का प्रयास?
बहुत बढ़िया, बिल्कुल ऐसी ही प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स बहुत लोगों के साथ होती हैं। कई सारे कारण होते हैं कि वो हॉस्पिटल नहीं जाते हैं।
जी।
तो बिल्कुल आपने सही चीज़ को यहाँ पे पॉइंट आउट किया है।
जी। और डॉक्टर साहब, इसके साथ ही हम जानना चाहेंगे कि मेडिकल मोबाइल यूनिट और एडवांस लाइफ सपोर्ट सिस्टम क्या ये पूरे उत्तर प्रदेश में हर जगह लागू की गई हैं?
देखिए, एमएमयू की अगर हम बात करें तो एमएमयू अभी फर्स्ट स्टेज में, क्योंकि अभी ये इसी साल शुरू हुई है सर्विस फरवरी में।
जी। जी।
तो एमएमयू अभी हमारे 53 डिस्ट्रिक्ट्स में है। वो तिरपन ज़िले जो कि जिनके हेल्थ इंडिकेटर्स पुअर थे, जहाँ पे हेल्थ सर्विसेज की रीच कम थी, तो शुरू में फर्स्ट फेज़ में इन तिरपन ज़िलों में लगभग 170 एम एम यूज़ स्टार्ट हुई है।
जी। हम्म, हम्म। जी।
तो अब ये सभी 170 एम एम यूज़ ऑपरेशनल हो चुकी हैं।
हम्म, हम्म।
सेकेंड फेज़ में हमने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से डिमांड की थी, बाकी जो 22 बचे हुए डिस्ट्रिक्ट्स हैं 22, उनके लिए लगभग 44 टू पर डिस्ट्रिक्ट के हिसाब से 44 एम एम यूज़ की डिमांड की थी और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से उसका अप्रूवल हो, मिल चुका है हमें।
जी। जी। हम्म, हम्म।
तो इन फ्यूचर बहुत जल्दी ही जो है हम लोग सभी 75 75 डिस्ट्रिक्ट्स में यूपी के एमएमयू की सर्विस स्टार्ट कर देंगे।
जी। जी।
और लगभग हमारी एमएमयू हर डिस्ट्रिक्ट में कहीं पे दो है, कहीं पे तीन है, इस तरह से डिस्ट्रीब्यूटेड है।
जी।
एएलएस की अगर हम बात करें तो एएलएस हमारे सभी 75 डिस्ट्रिक्ट्स में है, अवेलेबल है और हर डिस्ट्रिक्ट में कम से कम दो एएलएस एम्बुलेंस अवेलेबल है।
हम्म, हम्म। जी।
इसके अलावा जैसी वहाँ पे रिक्वायरमेंट है, लोड के हिसाब से, जो ट्रिप्स हो रही हैं उसके हिसाब से चार चार कुछ डिस्ट्रिक्ट्स में चार एएलएस भी अवेलेबल है।
हम्म, हम्म।
ओवरऑल पूरे यूपी में लगभग 250 एएलएस एम्बुलेंसेज ऑपरेशनल हैं।
जी।
तो और ये सारे आपके पूरे यूपी के एवरी कॉर्नर को कवर करती हैं, रूरल अर्बन सब एरियाज़ को।
जी। तो बहुत अच्छी सुविधा है, घर बैठे जो भी लाचार हैं, जो भी नहीं पहुंच पा रहे हैं, उन तक एक तरह से मेडिकल सुविधाएं पहुंचाने की बहुत अच्छी कोशिश है। अच्छा डॉक्टर साहब, मेडिकल मोबाइल यूनिट है, एएलएस है, एडवांस लाइफ सपोर्ट सिस्टम, इनसे कितना लाभ पहुंच रहा है, कितना लाभदायक सिद्ध हो रही हैं ये?
देखिए, एमएमयूज़ का जैसे बेसिक कॉन्सेप्ट ही वही था कि जो लोग नहीं आ पा रहे हैं सर्विस उनको दी जाए।
जी, जी।
तो इसके लिए हम लोग क्या, जो प्राइवेट सर्विस प्रोवाइडर के थ्रू हैं दोनों ही सर्विसेज।
अच्छा, जी।
एमएमयू हमारी जो है ऑपरेशनल है, एक क्रिया हेल्थ ग्रुप करके है प्राइवेट सर्विस प्रोवाइडर, उसके थ्रू।
हम्म, हम्म। जी। जी।
तो हम लोग ने उसको जैसे डिस्ट्रिक्ट से अलॉट कर रखे हैं कि इस डिस्ट्रिक्ट में तीन चलनी है, दो चलनी है।
हम्म, हम्म। जी।
उसके बाद फिर वो डिस्ट्रिक्ट की मैपिंग करता है कि इस डिस्ट्रिक्ट में विद इन कंसल्टेशन विद जो हमारे सीएमओ हैं उस डिस्ट्रिक्ट के और हेल्थ डिपार्टमेंट को जो स्टाफ हैं, ऑफिसर्स हैं, उनके साथ कोऑर्डिनेट करके वो उस डिस्ट्रिक्ट की मैपिंग करता है कि हमको अब इस डिस्ट्रिक्ट के किन ब्लॉक्स में जहाँ पे ज़्यादा गंभीर है सिचुएशन, जहाँ पे ज़्यादा यूटिलाइजेशन कम है सर्विसेज का, उसको मैप करते हैं।
जी। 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 हम्म, हम्म।
फिर उसके बाद वो हम उनको प्रोग्राम ऐसा, मतलब ऐसा एग्रीमेंट व्यवस्था है कि अगले दो महीने का प्रोग्राम उनको किस जगह जाना है वो अभी से तैयार कर लें।
हम्म, हम्म। हम्म। जी।
तो हर महीने दो महीने का वो एडवांस प्रोग्राम बना के देते हैं और प्रोग्राम के हिसाब से वो गाड़ियाँ जाती हैं एमएमयू वहाँ पे, और वहाँ पे हर पंद्रह दिन पे रिपीट भी होती हैं।
हम्म, हम्म। जी।
आपके डॉक्यूमेंट्री में भी बताया था, जहाँ एक जगह जाती है वहाँ पंद्रह दिन बाद दोबारा रिविजिट के लिए जाती है।
जी। जी।
तो इस तरह से हम एमएमयू का ऑपरेशन कर रहे हैं। और जहाँ तक यूटिलाइजेशन की बात करें तो हमने एमएमयू में सर्विस प्रोवाइडर को minimum target 60 patient per day का रखा हुआ है कि कम से कम 60 मरीज तो उसको किसी तरह से आईसी करके, प्रचार प्रसार करके ऐसा कुछ करे कोऑर्डिनेशन कि कम से कम 60 पेशेंट।
हम्म, हम्म। जी। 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 जी डॉक्टर साहब, एक कॉलर हमारे साथ लाइन पे जुड़ चुके हैं, उनसे बात कर लेते हैं। सीमा जी हैं दिल्ली से। हेलो।
हेलो, हाँ जी, मैं डॉक्टर साहब से ये जानना चाहती हूँ कि एमएमयू के ज़रिए किन किन बीमारियों का ट्रीटमेंट होता है?
जी, बताइए डॉक्टर साहब।
देखिए, एमएमयू के ज़रिए जो है दो कॉन्सेप्ट हैं इसमें। कुछ बीमारियाँ जो हैं, जो कॉमन बीमारियाँ हैं प्राइमरी लेवल की, उनका तो वहीं पे आपको डायग्नोसिस भी कर देंगे, वो लैब टेस्ट, ब्लड टेस्ट वगैरह करके जो भी डायग्नोसिस है करके उसका दवाएं भी दे देंगे।
जी।
लेकिन अगर उस डॉक्टर जब देखता है वहाँ पे और उसको लगता है कि इस पेशेंट को कोई सीवियर बीमारी है या क्रॉनिक बीमारी है और उसको हेल्थ सेंटर्स पे जाना चाहिए, तो वो उसको रेफरल कार्ड बना देगा, गाइड कर देगा उसको कहाँ जाना है, फैसिलिटेट भी करेगा उसको कि किस जगह उसको रेफ़र किया जाए।
जी।
तो बेसिकली हमारे एमएमयू में जो सर्विस मिल रही है, जो क्यूरेटिव सर्विस है, वो ये है कि जो पीएचसी लेवल पे या आप कह लीजिए जो ब्लॉक सीएचसी लेवल पे जितनी केयर, प्राइमरी केयर हो सकती है, उस तरह की सर्विसेज नॉर्मल बीमारियों की, सीजनल बीमारियों की, डायरिया, डिसेंट्री, वायरल फीवर्स और डिफरेंट जैसे आपके टाइफाइड हो गया या इस तरह की इन्फेक्शियस बीमारियां हैं, या नॉन कम्युनिकेबल में भी अगर शुगर वगैरह की भी मेडिसिन की व्यवस्था है, तो बेसिक लेवल की सभी कम्युनिकेबल नॉन कम्युनिकेबल का ट्रीटमेंट पॉसिबल है एमएमयू में।
हम्म, हम्म। जी। जी। जी।
और हायर के लिए फिर अगर और क्रॉनिक या क्रिटिकल कोई बीमारी है तो फिर वो रिफ़र कर देते हैं हायर सेंटर पे।
जी। सीमा जी, आशा करते हैं आपको अपने प्रश्न का उत्तर मिल गया होगा और प्रोग्राम में फ़ोन करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। डॉक्टर साहब, ये जो सेवाएं हैं एमएमयू और एएलएस, इन्हें किस तरह से किस समय उपयोग कर सकते हैं या इन्हें उपयोग करने का क्या तरीका है, कौन से समय हम कॉल कर सकते हैं?
हाँ, जैसे अभी पिछले कॉल के पहले बात हो रही थी, तो प्लान बन जाता है कि कहाँ पे जाना है गाड़ी को, पंद्रह दिन बाद रिविज़िट होना है।
जी। जी।
तो जब गाड़ी वहाँ जाती है एमएमयू प्लान के हिसाब से, तो वहाँ एमएमयू तो दिन में ओपीडी सर्विस करनी है, तो ये इसको सुबह नौ बजे पहुँच जाना चाहिए और दस बजे तक इसकी सर्विस स्टार्ट, मतलब वहाँ जाके अपना जो भी सेटअप करना है करने के बाद दस बजे सर्विस स्टार्ट कर दे।
हम्म, हम्म। जी। जी। हम्म, हम्म।
तो दस से चार के बीच में इनको नॉर्मली सर्विस देनी है।
जी। हम्म, हम्म।
अगर किसी कारण से कहीं थोड़ा लेट हो जाता है स्टार्ट करने में, तो वो थोड़ा और एंड भी थोड़ा देर से करें।
जी।
ओवरऑल सिक्स आवर्स का जो है सर्विस विंडो होनी चाहिए पेशेंट के लिए।
सिक्स आवर्स। जी।
तो एमएमयू की सर्विस तो उस डेजिग्नेटेड एरिया में दिन में अवेलेबल है।
जी।
और एएलएस हमारी जो है वो ट्वेंटी फोर बाई सेवन है, ये आपकी चौबीस घंटे रेडी रहती है। जब भी कोई क्रिटिकल पेशेंट इस तरह का कहीं पे आइडेंटिफाई होता है जिसको हायर सेंटर रेफरल की ज़रूरत है, तो इसको तुरंत ट्वेंटी फोर बाई सेवन ये सर्विस अवेलेबल है, वो कभी भी अवेल हो सकती है।
जी। जी बिल्कुल। अच्छा डॉक्टर साहब, एम ए एल एस, सर फिर से करें। डॉक्टर साहब, ए एल एस और एम एम यू जो सर्विसेज हैं, इनसे किस तरह के रोगियों को त्वरित लाभ मिल रहा है?
जैसा अभी क्वेश्चन भी था, कॉलर का भी क्वेश्चन था कि क्या इलाज हो सकता है, तो एएलएस एंबुलेंस जो है वो है क्रिटिकल पेशेंट्स के लिए।
जी। हम्म, हम्म। जी।
वो मरीज जो कि आपके डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में भर्ती हैं, सीएचसी में भर्ती हैं और वहाँ पे वो मैनेज नहीं हो सकते, उनको मेडिकल कॉलेज या टर्सरी सेंटर जाना ज़रूरी है उनकी लाइफ सेविंग के लिए।
हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म।
तो इस तरह के जैसे आपके हार्ट के सीवियर मरीज हो गए, रेस्पिरेटरी फेलियर के सीवियर मरीज हो गए, आपकी किडनी की प्रॉब्लम्स में एडवांस स्टेज में मरीज हो गया, या आपका सीवियर ट्रॉमा, मल्टीपल ट्रॉमा है कोई ऐसा मरीज जो उस लेवल पे हैंडल नहीं हो सकता, तो ऐसे सारे पेशेंट्स के लिए उनको हायर सेंटर पर ट्रांसपोर्ट करने के लिए एएलएस एम्बुलेंस है।
जी। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म।
और आपकी एएलएस एम्बुलेंस में वो बात भी कॉलर के कारण रुक गई थी कि आपकी एडवांस फैसिलिटीज़ इस तरह के पेशेंट्स को मैनेज करने के लिए, जैसे कि वेंटिलेटर भी अवेलेबल है, डिफिब्रिलेटर अवेलेबल है, मल्टी पैरा मॉनिटर अवेलेबल है जिससे कॉन्टीन्यूअस उसकी मॉनिटरिंग होती रहती है, और उस तरह के जो केसेस को हैंडल करने के लिए मेडिसिन्स की भी या इंजेक्टेबल्स की भी जो ज़रूरत पड़ती है, तो ये दोनों चीज़ें एएलएस में अवेलेबल होती हैं, जिससे कि इन क्रिटिकल पेशेंट्स को हम हॉस्पिटल पहुंचाने तक मेंटेन रख सकें।
जी, बिल्कुल। हम्म, हम्म। जी। जी। मेडिकल सुविधा दे सकते हैं। जी बिल्कुल। अच्छा डॉक्टर साहब, इमरजेंसी रिस्पांस सिस्टम जो है इन सुविधाओं का, वो कहाँ पर होता है और किस प्रकार काम करता है?
इमरजेंसी रिस्पांस सेंटर या कमांड सेंटर अगर कहेंगे तो दोनों ही सर्विसेज के लखनऊ में हैं।
जी।
दोनों, जैसे एम्बुलेंस सर्विस हमारी जीवीके ईएमआरआई रन कर रही है तो उसने एएलएस का कमांड सेंटर डेवलप कर रखा है, और जो क्रिया हेल्थ ग्रुप है, जो एमएमयू के ऑपरेशन है, वो उसने भी लखनऊ में ही अपना कमांड सेंटर डेवलप कर रखा है।
हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
और इन्हीं सेंटर्स के थ्रू पूरे स्टेट के ऑपरेशंस एक्सपेडाइट किए जाते हैं, प्लस उसकी मॉनिटरिंग के लिए, उसकी डाटा रिपोर्टिंग के लिए, पेशेंट्स की कोई ग्रीवेंस आती है, कोई प्रॉब्लम आती है, प्लानिंग्स के लिए इन कमांड सेंटर्स का यूज़ होता है।
जी। हम्म, हम्म। जी डॉक्टर साहब, हम चाहेंगे कि एक बार आप एमएमयू और एएलएस सर्विस का फुल फॉर्म हमारे दर्शकों को फिर से बता दें।
एमएमयू का फुल फॉर्म है मोबाइल मेडिकल यूनिट और एएलएस एम्बुलेंस का फुल फॉर्म है advanced life support ambulance service.
जी। जी, बहुत अच्छे। और डॉक्टर साहब, इसके साथ हम ये भी जानना चाहेंगे कि मोबाइल मेडिकल यूनिट और एडवांस लाइफ सपोर्ट सिस्टम से आम लोगों को किस तरह से ये लाभ मिल रहा है, कितना फ़ायदा पहुंच रहा है उन्हें?
जैसे एमएमयू की बात की मैंने तो बताया था कि इसमें हम लोगों ने जो गवर्नमेंट की तरफ से टारगेट दिया है सर्विस प्रोवाइडर को 60 पेशेंट्स पर डे का है, और अभी हमारे 8-9 महीने ही हुए हैं सर्विस शुरू होने पे, तो जो एवरेज निकल के आ रहा है पर डे, जो पर ट्रिप एमएमयू जाती है, उसमें लगभग 62-63 का एवरेज पेशेंट का आ रहा है।
जी। जी। हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म। जी। जी।
और हर महीने लगभग दो लाख पच्चीस हज़ार पेशेंट इसका लाभ उठा रहे हैं।
जी।
और हमें जल्दी ये लगता है कि ये जो 62 का एवरेज है वो जैसे ही इसका प्रचार प्रसार और होगा तो 75 to 100 patients per day जो है उस एक एमएमयू से देखे जा सकेंगे।
हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म।
एएलएस का भी यूटिलाइजेशन, क्योंकि वो क्रिटिकल पेशेंट्स का है इसलिए उसकी इतनी ज़्यादा ट्रिप्स नहीं होती हैं और उसमें लंबी ट्रिप्स भी होती हैं, जैसे कि आपके गोंडा से लेके लखनऊ पेशेंट आ रहा है तो ट्रिप ड्यूरेशन भी ज़्यादा होता है, लेकिन फिर भी on an average eight to nine thousand जो है पेशेंट्स को हर महीने एएलएस से ट्रांसपोर्ट किया जा रहा है हायर फैसिलिटीज़ को, हायर सेंटर्स को।
जी। हम्म, हम्म। जी। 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 मीन्स हर दूर दराज क्षेत्रों में इसकी सुविधाएं पहुंचाई जा रही हैं, इमरजेंसी जहां पे सिचुएशन हो सकती हैं वहां पे भी इसकी सुविधाएं पहुंचाई जा रही हैं। डॉक्टर साहब, इसके साथ साथ हमारे प्रोग्राम के माध्यम से आप दर्शकों को क्या संदेश देना चाहेंगे?
अ, मैं संदेश यही देना चाहूँगा एमएमयू के बारे में कि आप लोग जब भी आपके यहाँ आती है आपके एरिया में एमएमयू तो आप उसको यूज़ करें, और अगर आपको कोई वहाँ पे लगता है कोई सर्विस नहीं मिल पा रही है जो मिलने, जैसे कोई लैब टेस्ट नहीं हो रहे हैं या दवाएं अगर प्रॉब्लम है, तो आप उस चीज़ के लिए सर्विस प्रोवाइडर को फीडबैक दीजिए, प्लस अपने एरिया के जो ब्लॉक एमओआईसी हैं या सीएमओ को इनको भी इन्फॉर्म कीजिए, जिससे कि हमें भी पता चलता रहे कि हमारी सर्विसेज एज पर एक्सपेक्टेड।
जी। जी। जी।
वैसे तो मॉनिटरिंग मैकेनिज्म ही है, सारा कुछ जो है आईटी प्लेटफॉर्म पे है।
जी। हम्म, हम्म।
एक भी पेशेंट अगर वहाँ ग्राउंड लेवल पे देखा जाता है तो तुरंत वहाँ ये सिस्टम पे रिकॉर्ड हो जाता है। एक दवा दी जाती है तो वो तुरंत सिस्टम पे लखनऊ में बैठ के देख सकते हैं। लेकिन इसके अलावा भी अगर आपको कुछ सुझाव लगता है कि इसको सर्विस को ठीक करने के लिए, तो आप अपने सुझाव या अपनी जो है शिकायत जो है वो उसको दे सकते हैं।
हम्म, हम्म। जी, बहुत अच्छी बात डॉक्टर साहब आपने बताई। डॉक्टर साहब, ये था हमारा आज का कार्यक्रम मोबाइल मेडिकल यूनिट और एएलएस यानी एडवांस लाइफ सपोर्ट सिस्टम सुविधाओं पर। और अब हम अपने कार्यक्रम के अंतिम चरण में हैं। अब चलते चलते कार्यक्रम के अंत में हम आपसे एक प्रश्न पूछते हैं जिसका सही जवाब आपको हमें लिख भेजना होता है। उस सही जवाब भेजने वाले सभी दर्शकों में से एक लकी विजेता को हम ड्रॉ ऑफ लॉट्स के जरिए चुनते हैं और उन्हें अपने कार्यक्रम में आमंत्रित करते हैं। तो देर किस बात की, नोट कर लीजिए आज का प्रश्न। आज का प्रश्न है एमएमयू और एएलएस का फुल फॉर्म बताइए, यानी इसका पूरा नाम बताइए। और अब इस प्रश्न का जवाब भेजने के लिए नोट कर लीजिए हमारा पता। हमारा पता है प्रस्तुतकर्ता मिशन हेल्थ, कमरा नंबर 205, दूरदर्शन केंद्र 24, अशोक मार्ग, लखनऊ 226001। आप हमारी ईमेल आईडी भी नोट कर सकते हैं। हमारी ईमेल आईडी है mission health dot D D U P L K O at Gmail dot com.
और हम आशा करते हैं कि डॉक्टर साहब के द्वारा बताई गई जानकारियों से आप ज़रूर लाभान्वित होंगे। और डॉक्टर साहब, आपने अपना इतना कीमती समय निकाला, हमें इतनी महत्वपूर्ण जानकारी दी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.
Thank you.